एक blind girl को लगा कि operation के बाद उसके सारे problems मिट जाएंगे उसके चाहने वालों के secrets ने उसे और भी darkness में ठकेल दिया Hello friends, आज मैं आपको All I See Is You, ये 2016 के एक thriller Hollywood movie explain करने वाला हूँ ये movie जो starting में romantic relationship के साथ शुरू होती है slowly slowly एक dark turn लेती जाती है तो अन तक इस वीडियो को जरूर देखेगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज लाइक और कमेंट जरूर कर देजिए अब इना किसी देरी के explanation स्टार्ट करते है movie स्टार्ट होती है और हमें कबल दिखाया जाता है हमारी main character का नाम है Gina और उसके husband का नाम है James characters की motive जानने के लिए इनकी relationship में हम deep dive करेंगे movie शुरू होते हैं हमें पता चल जाता है कि Gina blind है आज Gina को उसके sister का call आया जिसे हमें पता चलता है कि आज ही के दिन उसकी family का accident हुआ था इसी accident में Gina ने अपने आखे खो दी थी इस accident को बहुत सारे साल हो चुके है इसके जग अब तक भरे नहीं आज Gina के आईस को दिखाने के लिए ये डॉक्टर के बास जा रहे थे James Gina से बहुत ही प्यार करता है तो ज़रा नर्वस था क्योंकि आज उन्हें पता चलेगा कि क्या Gina फिल से देख सकती है या नहीं डॉक्टर ने आईस वईरा चेक किये जिना का एक आए पुरा बरबाद है पर एक आख से वो कुछ न कुछ देख पाएगी ये दोनों इस नियुस से बहुत ही खुश थे ओपरेशन के लिए ये वेटिंग लिस्ट में है जिना बहुत ही अच्छा गाती है और गिटार पी अच्छा बजाती है तो इस चोटी लड़की को वो लेसन दिया करती है जिना बीचरे कुछ देख नहीं पाती और अपने काम करते गरते जेम्स को अपने ओफेस में ज़रा लेट हो जाता है कभी-कभी जीना बहुत ही जादा डर जाती है जेम्स के घर आने पर उसे बहुत अच्छा लगता है एक दिन जेम्स के घर आने पर जीना ने जेम्स को पास भूलाया, पुछा तुम्हें मेरा इतना खयाल रखना पड़ता है, यँ तुम्हें तकलीफ नहीं होती है। नेक्स जे जीना स्विमिंग पूल गई हुई थी, वही पर शावर लेते हुए उसका पिरेड आ गया, उसकी फ्रेंड इसके लिए उसे हेल्प करती है, जो भी आज हुआ कि वो अपना खुद का बलड देख नहीं पाई, इस बात से वो बहुत ही जादे इंबरेस्ट थी, जे जेम्स को डांस करना अच्छा नहीं लगता, वो इस पर गुस्सा हो गया, कहता है कि हम सब पागोलों की तरह लग रहे है, जीना का वे मूट चला जाता है, वो उसे बाथरूम ले जाने के लिए कहती है, जब वो आपस आई, तो जेम्स आस पास नहीं था, उसे पुकारती ह करने वाले हैं, ऑपरेशन सक्सेस्फुल हुआ, और जीना ने जेम्स को फर्स टाइम देखा, ये दोनों बहुत खुछ थे, जीना ने वर्ल्ड जिस तरीके से इमेजन किया था, ये ज़रा अलग था, वो कहती है, तुम ज़रा अलग लगते हो, जेम्स ने पूछा, क्या त सही नहीं लगता, जीना गहती है, तुम बहुत अच्छे लगते हो, पस से ज़रा डिफरेंट हो, डॉक्टर ने इने आइड्रॉप सगरा दे दिये थे, जीना गहती है, इस सब कुछ कितना कलर्फुल लग रहा है, जेम्स उसे फिर और भी ज़रा कलर्स दिखाने के लिए, डारेकली फुलों के मारकेट में लेकर आया, यह day जीना के लिए बहुतं ही ब्यूटिफुल था, जब वो गहर आये, तो उसे अपना पुरा घर ही अलग लगता है, उसे नहीं लगता कि उसका खुद का घर है, जेम्स जीना के पास आया, कहता है, अब हम हॉलिडे के लिए जहाब और वो अपने हनिमून के लिए गए थे वही पर फिर से जाने वाले है जीना ये सप्राइज सुन कर बहुत ही जादा खुश थे रात में दोनों फिर इंटिमेट हो जाते है जीना आप सब कुछ देख सकती है तो जेम्स को बहुत ही अजीब लगा जीना भी ये सब कु को बहुत ब्यूटिफुल लगा उसे रखता है कि उनके हनिमून से ये रूम ज़रा अलग है जीना उस बता रहा था कि ये सेम है पर जीना कहते हैं कि मैंने इसे फिल किया है ये वो नहीं अगले दिन ये दोनों बोटिंग के लिए जीना को अब आखे मिली है तो खुद एक कि लेके तो किसी स्रेंजर के साथ बात कर रही थी ये जेमस को अच्छा नहीं लगता वो वापस आये तो जेमस सुचता है कि वो कौन था जीना ने कहा कि वो अपनी वाइफ के साथ हनिमून पर आया हुआ हमारे हनिमून पर हमारे बास जो रूम था या अब उन्हें मिला है जेम्स अभी मानता नहीं तो जीना कहती है हम मैनेजर से बात करते हैं जेम्स ने फिर कहा कि मुझे पता है इसलिए उसने जूट कहा था उसे सिर्फ सब कुछ चीज़े परफेक्ट चाहिए थी इसलिए जूट कह रहा था रात में जब ये दोनों घर पर आ रहे थे तो एक कबल को पैसेनेटली इंटिमेट होता देखा जीना भी जेम्स के साथ आज यही सब करना चाहती थी उसने उसके हाथ टाय कर दिया ये जेम्स को बहुत ज़्यादा अनकमफ़टेबल लगता है जीना उसके साथ इंटिमेट होने का ट्राय करती है पर जेम्स बहुत ज़्यादा चिट गया था ये सब चीज़ें रेकॉर्ड भी कर रही थी अगली दिन फिर ये दोनों जीना की सिस्टर से मिलने के लिए गए ये दोनों सिस्टर मिलकर बहुत खुश थे सिस्टर गाज़वन ये बहुत ही स्टेट फॉरोड होता है वो हमेशा अडल जोक वगरा करता रहता है तो जेम्स को इसे ज़रा अंगमवटेबल लगता है रात में ये सब घुमने के लिए जा रहे थे जिना ने एक ब्यूटिवल चा ड्रेस पहना पर जेम्स को अच्छा नहीं लगता जिसे लगता है कि ज़्यादा रिविलिंग है उसने उसे कहा कि पहले तो तुम कभी भी ऐसे कबड़े पहना नहीं करती थी जिना ब्लाइंड थी तो अपने आपको उसने डिस्करवर नहीं किया था तो आप वो यही करना चाहती है वो जेम्स को कहती है यह सिर्फ सिर्फ में तुमारे लिए करती हो रात में घुम्ते घुम्ते एक स्ट्रीप लब जैसे जगा परे गए जिना जेम्स को उसके साथ चलने के लिए कहती है पर James कहता है कि मैं बाहर ही रोकता हो तुम्हें जाना है तुम जा सकती हो यह जब वापस आए और स्टीट से चल रहे थे तो जीना को किसी ने छेडा इस पर वो बहुत ही जादा गुस्सा हो गे जीना के सिस्टर के हजबन ने इन लड़कों को बहुत मारा जीना गुस्सा थी कि James ने उसके लिए कुछ भी नहीं किया रात में जीना की सिस्टर और हजबन इंटिमेट हो रहे थे जीना और James का जगड़ा हुआ है तो सिर्वे आवाज सुनते हैं अगली दिन ये सब मिलकर ज जगा पर जाकर आते हैं जीना इस जगा को फिर से देखकर अपनी लाइफ में मुवान होना चाहती है इसके बाद इनका होलिड़ी खतम हुआ जीना घर आने पर कहती है हमें कहीं और रहने के लिए जाना चाहिए एक घर उससे अपना नहीं लगता जेम्स इस बात को ज़्य किरेस नहीं लेता उसे तो सब कुछ ठीक ही लगता है रात में जीना की सोने के बाद जेम्स ने उसका डैबलेट चेक किया जेम्स के साथ इंटिमेट होते वर्त उसने रिकॉर्ड किया था यह उससे बहुत ही ज़्यादा अजीव लगता है वह उसने एक चीज इस टेब में नोटिस की वो थी कि जीना ने अपने आग पर जरा हाथ लगाय था ओपरेशन के बाद अभी उसे थोड़ा सा इरिटेट हो रहा है जेम्स आता है कि उन्हें एक बेवी हो पर इसके लिए प्रॉलम्स आ रहे थे यह फिर डॉक्टर से चेक करवाते हैं तो डॉक्टर जेम्स उसे पता चला कि जीना आप सब कुछ देख सकती है वो उसे कौफी के लिए पुछता है पर जीना ने उसे मना कर दिया आज घर आते वगत जिना ने अपने हेरस डाय कर लिये थे जेम्स को बहुत ही अजीव लगता है उसे जो लगता है यह बात तो छुपा नहीं पाता जी जीना उनके लिए निवगर देखने के लिए इसके बारे में वह जेम्स से बात करती है एक दिन अचानक से जीना को अपनी आखों में प्रॉल्म आना स्टार्ट हो गया वो डॉक्टर के पास गये तो डॉक्टर कहते है तो मैरी आखों में रिजेक्शन हो रहा है वो कुछ द्रॉप्स प्रिस्काइब करेंगे कुछ दिन बीट गए और जीना की वीजन फिर से वापस जा रही थी वह बहुत ही जादा इस चीज से डिस्टर हो जाती है एक दिन उसे जेम्स के साथ पार्टी में जाना था तो रोने लग गए जेम्स उसे सहारा देता है उसी के साथ निक्सिन में फिर से जीना को हम उसके डॉग को पार्ग में घुमातावा देख सकते है उसका डॉग ओर्ड हो चुगा था तो हीट की वज़े से उसे बहुत ही तकलिफ हो रही थी यहाँ उसे पार्ग में फिर से डैनियल मिला डैनियल कहता है कि मेरा घर पास ही है वही वो को ले जाएंगे और उसका ज़रा आराम होगा इन्होंने ऐसा ही किया जब जीना यहां से जा रही थी तो डैनिल उसे किस कर लेता है जीना की आखे वापर साने के बाद जेम्स और उसमें कोई भी कॉंटेक नहीं था किसी वजे से वो डैनिल के साथ इंटिमेट हो गई जब व पढ़ाती है उसके स्कूल में प्रोग्राम था इसके लिए जब वो प्रैक्टिस कर रहे थे तब है उसे हस्पिटल से कॉल आया डॉक्टर गहते तुम्हारे ड्रॉप्स में कुछ प्रॉलम था उन्होंने जो प्रिस्क्राइब किये थे इसे किसी ने चेंज कर दिया था व डैनियल ने का अगर मुझे दिखता है तो मैं आपको कॉल करूंगा जेम्स ने डैनियल को जीना से इंड्रॉड्यूस करवाया इन दोनों में ऑक्वर्टनेस था तो जेम्स समझ गया कुछ ना कुछ तो गडबड है वो उसे कंफ्रेंट करता है पर जीना कहती कि ऐसा कुछ कुछ भी नहीं डैनियल जीना के साथ अपनी रिलेशन्शिप कंटिनू करना जाता था पर जीना ने उसे मना कर दिया एक दिन उसे पता चला क्यों प्रेगनेंट है जैसे के मैं पता है यह जेम्स फादर नहीं बन सकता तो यह बच्चा डैनियल का था जेम्स को जब जीना को कुछ भी नहीं दिखता उसके सामने आकर सिर्व उसे देख रहा था जीना के आखे कुछ भी रिस्पॉंस नहीं करते यह दोनों मेल कर नए घर में शिफ्ट हो गए जैक पुराने घर में कुछ सामान लेने के लिए गया हुआ था यहीं पर उसने नोटिस किया जीन जब घर पर आया तो जीना उसके लिए लेटर छोड़ कर गई है यह लेटर एक्च्वल में डैनिल ने जीना को दिया था इसमें लिखा है तुम्हारे डॉक को में चुरा रहा हो यह तुम्हारी मेरे बास एक निशानी रहेगी जीना जेम्स को उसके और डैनिल के बारे में बताना चाहती थी जीना के स्टूडन की प्रोग्राम पर जेम्स भी पहुचता है जीना जब यहां परफॉर्म करती है तो उसने जेम्स के आखों में आख डाल का परफॉर्म किया उसे सब कुछ दिख रहा था जीना को जब से दिखने लग गया था वैसे जेम्स को ज़रा लग रहा था उसने जब वीडियो टेप देखिए नोटीस किया कि जीना की आखों में कुछ प्रॉल्म हुमा रहा है तो उसने उसके डॉज पदल दिये उसे फिर से ब्लाइंड करने का उसका प्लान था जीना को इस सब को समझ में आ गया वो उसे फाइनली छोड़ देती है जेम्स अकेलाई जब रात में ट्राइव कर रहा था तो उसने जो भी किया इस वज़े सो डिस्टरब हो जाता है खुदी अपनी गाड़ी एक ट्रक से टकरा कर उसने खुद खुशी कर ली मूवी के लास सेन में जीना को बेबी हुआ है उसका फेस हो दिखती है और इसे के साथ ये मूवी एंड हो जाती है हम जैसे हमेशा से थे लोग एक्सपेट करते हैं कि हम वैसे ही रहेंगे वक्त के साथ आदमी बदलता जाता है एक्सेप्ट करना कुछ लोग के लिए करना नहीं चाहिए इसे के साथ आज का वीडियों हम खतम करते हैं अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज लाइक कर दीजएगा मैं बहुत सारी मूविस लेकर आता रहता हूं तो प्लीज चानल को सब्सक्राइब कर देजिए और बेल नोटिवेशन आइकोन दानमे मत अगरे थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिए